Hey friends, welcome to Origins e-Shala. और आज के इस वीडियो में हम पढ़ने वाले हैं Digital electronics का एक और important topic, that is combinational circuits and sequential circuits. तो आज हम देखने वाले हैं what are the basic definition for combinational circuits, sequential circuits और साथ ही साथ इनके कुछ स्पेसिफिक कैरेक्टरिस्टिक्स है वो भी मैं आपको बताऊंगी। तो सबसे पहले देखते हैं डेफिनेशन ऑफ Combinational सर्किट। अब Combinational सर्किट क्या होता है? तो it is defined as an time independent circuit. Time independent मतलब इसमें जो इनपुट और आउटपुट का जो आता है रिलेशनशिप उसमें कोई टाइम गैप नहीं होता, यानी आप इमीडिएटली इनपुट देंगे और इमीडिएटली आपको आउटपुट मिल जाएगा विदाउट एनी डिले और I would say a very less time of propagation delay जो बेसिक सर्किट्स की वजह से होता है। इसी के साथ ये प्रीवियस इनपुट्स पे डिफाइन नहीं करते, यानी इनको जो प्रीवियस इनपुट, यानी सपोज मैं बोलूँ कि एक सर्किट में मैं कंसिस्टेंटली एक के बाद एक इनपुट दे रही हूँ, तो पहले वाले इनपुट का जो आउटपुट था उसका कोई रिलेशनशिप नहीं है जो मेरा नेक्स्ट इनपुट आएगा उससे। तो यहाँ पे जो आउटपुट और इनपुट है वो इंडिविजुअलिटी काम करते हैं, यानी एक इनपुट के लिए एक आउटपुट फिक्स है और उस पर्टिकुलर इनपुट और आउटपुट का दूसरे किसी इनपुट से कोई रिलेशनशिप नहीं है, दूसरे किसी आउटपुट से कोई रिलेशनशिप नहीं है। अब यहाँ पे इसका मैं आपको बेसिक डायग्राम दिखाती हूँ। तो आप देख सकते हैं ये एक Combinational सर्किट का ब्लॉक है। अब ये ब्लॉक है मतलब इसके अंदर कोई भी आप Combinational सर्किट को कंसिडर कर सकते हैं। इसके कुछ एग्जांपल्स भी मैं आपको बता दूंगी। यहाँ पे अगर मैं जैसे बोल रही हूँ कि ये मेरा ब्लॉक है, जैसे आप देख सकते हैं मैंने इनपुट दिया और इमीडिएटली आउटपुट आ गया है। तो जैसे मैंने कहा ये टाइम डिपेंडेंट नहीं है, they are completely independent of time. Immediately input देंगे, इमीडिएटली आउटपुट आएगा। और अब जो भी पर्टिकुलर इनपुट एक पर्टिकुलर इंस्टेंट ऑफ टाइम पे देंगे उसी टाइम के लिए उसका आउटपुट आएगा और जैसे इनपुट चेंज होगा उसके अकॉर्डिंग आउटपुट भी चेंज हो जाएगा। अब यहाँ पे जो हमारी सर्किट होती है इसमें ये तो इसका बेसिक डेफिनेशन है, बट इसके कुछ कैरेक्टरिस्टिक्स होते हैं, यानी इसका कुछ बेसिक प्रिंसिपल्स होते हैं, भाई इसमें ये चीज होगी या ये चीज नहीं होगी, वो मैं आपको कुछ पॉइंट्स बता देती हूँ इंपॉर्टेंट। तो हमारा जैसे मैंने दिखाया कि ये जो हमारा Combinational सर्किट है ये कुछ इस तरह का होता है। तो सबसे पहली चीज यहाँ पे आप जैसे नोटिस करेंगे एक सर्टेन नंबर ऑफ इनपुट्स है और सर्टेन नंबर ऑफ आउटपुट्स है। तो यहाँ पे ना यूजुअली ये रिलेशनशिप फॉलो करता है, that is basically of two raise to n is equal to m, यानी टू रेस टू की जो भी पावर आएगी उसके अकॉर्डिंग आउटपुट आएगा। अब ये हर सर्किट में नहीं होता, पर आप जितने भी यूजली जो हमारे Combinational सर्किट देखेंगे मोस्ट ऑफ द टाइम आपको ये फॉर्मूला देखने मिल जाएगी। तो हम बोल सकते हैं कि इसमें एक सर्टेन नंबर ऑफ इनपुट्स है और एक सर्टेन नंबर ऑफ आउटपुट्स होते हैं। अब हमारा जो Combinational सर्किट है तो ये बनता किससे है? They are obviously made up of digital gates, यानी हमारे जो गेट्स होते हैं उनको हम एक सर्टेन कॉम्बिनेशन में फॉर्म करते हैं और उसकी वजह से हमारा एक पर्टिकुलर Combinational सर्किट बनता है। अब यहाँ पे ये जो कॉम्बिनेशन होते हैं ना यूजली ये बुलियन एक्सप्रेशंस या बुलियन फॉर्मूलाज को फॉलो करते हैं और उन फॉर्मूलाज के अकॉर्डिंगली हम लोग आउटपुट को सेट या चेंज कर सकते हैं।
यहाँ पे एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है कि हम लोग जैसे बोल रहे थे कि ये टाइम इंडिपेंडेंट है, तो यहाँ पे हम ये भी बोल सकते हैं कि यहाँ पे कोई मेमोरी एलिमेंट नहीं है, यानी जो पहले का प्रीवियस आउटपुट है वो हम कहीं पे स्टोर नहीं कर सकते। तो यहाँ पे जो भी होगा वो एक ही इंस्टेंट पे होगा और अगर आप नेक्स्ट इंस्टेंट के लिए उस आउटपुट को नोटिस करने चाहते हैं तो वहाँ पे आपके पास कोई भी ऐसा एलिमेंट नहीं है या फिर कोई ऐसी आपने अरेंजमेंट नहीं की है जिससे आपका मेमोरी में स्टोर हो जाए डेटा। तो यहाँ पे ये एक ड्रॉबैक है कि आप पहले वाले आउटपुट को स्टोर नहीं कर सकते। तो जैसे मैंने कहा output at any instant is dependent on the logic conditions of input at that instant, यानी जो उस टाइम पे है सिर्फ उसी के अकॉर्डिंग आपका आउटपुट आएगा। इसी के साथ यहाँ पे एक चीज है कि अगर मैं बोलूँ कि मेमोरी एलिमेंट नहीं है तो हम लोग जैसे बोल रहे हैं कि आउटपुट आया है, अब मैं बोल रही हूँ कि मुझे कोई ऐसा सर्किट चाहिए जिसमें मुझे आउटपुट को रिलेशनशिप लाना है, तो Combinational Circuit के ग्रुप में जो भी सर्किट आएगी वो काम ये नहीं कर पाएगी। तो हमारा जो पहले का आउटपुट है वो कंप्लीटली डिसअपियर हो जाएगा in accordance with new input, यानी अगर नया इनपुट आया है तो आउटपुट भी नया आएगा और पहले वाला आउटपुट कंप्लीटली इरेज हो जाएगा। यहाँ पे एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज ये होती है कि यहाँ पे डिले नहीं होता। तो जैसे मैंने कहा इमीडिएट इनपुट दे रहे हो इमीडिएटली आउटपुट आ जाएगा, तो यहाँ पे प्रोपगेशन डिले नहीं होता। तो आपका जो सर्किट है उसमें डिले बहुत कम होगा, यानी आपको क्विकली आउटपुट मिल जाते हैं। और अगर जो थोड़ा बहुत डिले हमें देखने मिल रहा है that is because of the gates, क्योंकि हर एक सर्किट का थोड़ा बहुत तो नैनो सेकेंड्स में ही सही थोड़ा बहुत प्रोपगेशन डिले होता है। अब यहाँ पे अगर मैं बोलूँ तो जैसे मैंने कहा कि थोड़ा बहुत डिले होता है पर बहुत कम है, it is in like nano seconds. तो मैं ये भी बोल सकती हूँ कि जो भी मेरा आउटपुट है वो इंस्टेंटली यानी ऑलमोस्ट मुझे एकदम फटाक से आउटपुट मिल जाएगा। तो जैसे ही मैंने इनपुट दिया इमीडिएटली मुझे आउटपुट मिल जाएगा। अब यहाँ पे हमारे पास जो Combinational Circuits होते हैं तो उसके कुछ एग्जाम्पल है adder, subtractor, encoder, decoder, comparators, multiplexers, demultiplexers, parity generators. तो जितने भी ये सारे सर्किट्स होते हैं अगर आप नोटिस करेंगे तो ये सारे के सारे Combinational Circuits में ही कंसिडर होते हैं, क्योंकि उनमें ना मेमोरी एलिमेंट होता है, आप इनपुट देंगे इमीडिएटली आउटपुट आ जाएगा, और ये सारे के सारे ऑब्वियसली डिजिटल गेट से ही बनाए जाते हैं। तो these are some of the basic points that are related to combinational circuits. अब मैं बात करती हूँ Sequential Circuit की। तो जब हम पढ़ते हैं ना Combinational Circuit तो इसके जो पॉइंट्स है they are actually with reference to sequential circuit, because हम लोग का जो डेफिनेशन है वो दोनों को ही कंपेयर करते हैं। तो Sequential Circuit में क्या अलग होता है? Sequential Circuit सबसे पहले तो डिपेंडेंट होते हैं, यानी उन्हें कंट्रोल किया जाता है, यानी अगर आप किसी टाइम पे उसे रोकना चाहते हैं तो आप रोक सकते हैं, किसी टाइम पे आप ऑपरेट करना चाहते हैं तो ऑपरेट कर सकते हैं।
इसी के साथ यहाँ पे आप प्रेजेंट पास्ट जो भी आपने इनपुट दिए हैं उसके जो आउटपुट है उसको मैनिपुलेट कर सकते हैं, उसे स्टोर कर सकते हैं। तो यहाँ पे दो चीजें इंपॉर्टेंट है, जैसे मैंने कहा कॉम्बिनेशनल इंडिपेंडेंट ऑफ टाइम होता है, sequential circuits are dependent on time. तो यहाँ पे ये टाइम कैसे होता है, डिपेंडेंट ऑन क्लॉक साइकिल्स, यानी आप जो क्लॉक देंगे सर्किट में, हम लोग जो वोल्टेज लेवल्स पास करते हैं for controlling the whole circuit, they are known as clock. मैंने उसके लिए अलग वीडियो बनाया है कि क्लॉक्स क्या होती है, वो हम बाद में डिस्कस करेंगे। बट फॉर दिस पॉइंट कि अगर आप सर्किट में सपोज एक कोई Sequential Circuits है, जैसे कि अगर आप लोग को कभी पता होगा कि नहीं, I don't know, but sequential circuit का जो वेरी बेसिक यूनिट है दैट इज फ्लिप फ्लॉप। तो फ्लिप फ्लॉप में अगर आप क्लॉक देते हैं तो ही वो इनपुट देता है एंड देन आउटपुट जनरेट करता है, तो हम उसे क्लॉक के थ्रू कंट्रोल करते हैं। तो that is why it is time dependent, because अगर आप क्लॉक ही नहीं देंगे तो आपका जो आउटपुट है वो कैसे आएगा। इसी के साथ यहाँ पे हमारा जो सर्किट का डायग्राम है उसे आप एक चीज नोटिस करेंगे कि ये डायग्राम में Combinational Circuits का ऊपर वाला पार्ट है और नीचे एक मेमोरी एलिमेंट भी है। तो ये मेमोरी एलिमेंट बड़ा इंपॉर्टेंट है बिकॉज आपका जो आउटपुट है वो नेक्स्ट स्टेट पे अगर असर करना चाहते हैं, आप ऐसी कोई सर्किट चाहते हैं जिसमें इनपुट तो हो उसी के साथ पास्ट का आउटपुट है जो भी है आपने स्टोर किया है उसे यूज करना चाहते हैं तो आप यूज कर सकते हैं। तो ये जो सर्किट है technically it is a modification of combinational circuit. तो यहाँ पे भी एन इनपुट्स एन आउटपुट्स आपको दिख जाएंगे, पर इसमें एक ही चीज एक्स्ट्रा हो रही है कि आपका जो आउटपुट है उसे आप मेमोरी एलिमेंट में स्टोर कर सकते हैं, प्लस आप उसका यूज भी कर सकते हैं अगर आप इनपुट के साथ उसे देना चाहे तो। तो this is about the basic definition of sequential circuit. अब अगेन इसके भी पॉइंट्स होंगे, तो जैसे मैंने कहा it is respect, it is in respect to combinational circuit. तो यहाँ पे देखिए दो चीजें आपको कॉमन दिखेगी, इसमें भी एम इनपुट्स है एन आउटपुट्स है, तो वहां पे भी थे। They are also combined and formed of digital gates. तो Sequential Circuits भी कुछ अलग चीज से नहीं बनाए जाते हैं, वहां पे कुछ अलग नहीं हो रहा है, उसे भी डिजिटल गेट से ही बनाए जाते हैं। बट यहाँ पे जो डिजिटल गेट्स की कनेक्शन होती है उसे कुछ इस तरह से किया जाता है कि कुछ एक्स्ट्रा फीचर्स इसमें आ जाते हैं। तो सबसे पहले फीचर क्या आएगा, मेमोरी एलिमेंट होता है। तो यहाँ पे आपको जो मेमोरी एलिमेंट है उसका इंपॉर्टेंस समझना है, क्योंकि आपकी जो Circuits है, जो Digital Circuits यानी आपकी जो मेमोरी है वो सारे के सारे डेटा स्टोर करते हैं and they are technically made up of flip flops. तो ऑब्वियसली अब आपको क्लियर हो गया होगा कि Sequential Circuits यानी जो आपकी मेमोरीज होती है ना, they are also part of sequential circuit category. इसी के साथ फीडबैक इज टेकन। तो जैसे कि मैंने कहा अगर आप चाहें तो आउटपुट को इनपुट में अगर आप देना चाहते हैं या कंपेयर करना चाहते हैं, whatever you want to do, आप यहाँ पे आउटपुट में ले सकते हैं और इनपुट को दे सकते हैं। तो यहाँ पे आपको फीडबैक मिल जाता है। यानी सपोज अगर मैं कहूँ कि कहीं आउटपुट गलत आया है तो Combinational Circuit में वो चेक नहीं हो सकता बिकॉज हम फीडबैक नहीं ले रहे। पर Sequential Circuits में अगर आपका आउटपुट पहले वाला गलत था या सही था, you can also check it कि सही है या गलत है, बिकॉज हमें फीडबैक मिल रहा है। और इसी के साथ आप इनपुट के साथ दे भी सकते हैं, तो आपके आउटपुट में जो चेंज है वो रिस्पेक्ट में आएगा। तो यहाँ पे अगर मैं बोलूँ आउटपुट और इनपुट के बीच में जो मेमोरी एलिमेंट है वो कनेक्टेड है, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि जो एनी इंस्टेंट पे जो मैं बोल रही हूँ कि आउटपुट आने वाला है तो वो दो चीज पे डिपेंड करेगा, एक इनपुट पे, दूसरा जो हमारा आउटपुट का कंडीशन था, यानी पहले आपका क्या आउटपुट आया था, अगर आपको उसका कुछ यूज करना है, मे बी उसको स्टोर करना है, तो आप उसे कर सकते हैं, क्योंकि आप दोनों को मिला के फिर आप नेक्स्ट इनपुट यानी सेकेंड इनपुट जनरेट करेंगे। यहाँ पे अब एक चीज है कि हम लोग मेमोरी एलिमेंट डाल रहे हैं, तो जैसे मैंने कहा कि हर एक गेट का एक पर्टिकुलर प्रोपगेशन डिले होता है। अब Combinational Circuit में क्या होता है, जो भी डिले है वो with in the major circuit है, ऊपर वाले पार्ट में मेमोरी एलिमेंट तो है नहीं वहां पे, बट सिंस Sequential Circuit में मेमोरी एलिमेंट्स यूज किए जाते हैं, यहाँ पे जो डिले है वो बढ़ जाता है, यानी हमारा जो इनपुट है और जो आउटपुट है उन दोनों के बीच में एक सर्टेन टाइम का डिले होगा, propagation delay, because of the memory element and because of the whole functioning, क्योंकि इनपुट के साथ फिर आउटपुट को लाना है, फिर साथ में देना है। सपोज अगर मैं बोलूँ इनपुट अकेले देना है तो आप फटाफट दे सकते हैं, बट अगर वो आउटपुट नहीं आया है then Sequential Circuit में तो कंपलसरी है कि आउटपुट को लेके फिर ही इनपुट में साथ में दोनों को देना है। तो यहाँ पे सर्किट में एक हाल्ट आता है, that is the delay between input and output of the circuit. Next यहाँ पे आपको एग्जांपल्स दिख रहे हैं, तो बेस्ट एग्जांपल आपका जो Sequential Circuit का है that is flip flop. तो जैसे मैंने कहा it is the basic unit of any sequential circuit. अगर मैं कहूँ कि Sequential Circuits है सारे, बहुत सारे होते हैं, उसमें बहुत सारी क्लासिफिकेशन आप देख सकते हैं, रजिस्टर्स लिखे हैं मैंने, काउंटर्स लिखे हैं। तो यहाँ पे जो फ्लिप फ्लॉप है ना उसी के मॉडिफिकेशन, यानी एक फ्लिप फ्लॉप को उठा के हम एक सर्किट बना रहे हैं, दूसरे फ्लिप फ्लॉप को उठा के, तो बहुत सारे फ्लिप फ्लॉप्स को जब हम कंबाइन करते हैं तभी उनके अलग अलग सर्टेन वायरिंग के कॉम्बिनेशन से रजिस्टर्स बनते हैं, काउंटर्स बनते हैं। इनफैक्ट जो हमारे प्रोसेसर्स होते हैं या फिर जो हमारी Digital मेमोरीज होती है उनके अंदर भी कहीं ना कहीं Sequential Circuit का ही पार्ट होता है, because हमारी जो मेमोरी है they are storing data. तो डेटा स्टोर करने का जो फीचर है that comes for only sequential circuit, combinational circuits में वो यूज नहीं होता। अब एक सवाल होता है कि अगर Sequential Circuit हमारे मेमोरी एलिमेंट्स में यूज हो रहे हैं या फिर डेटा स्टोर करने में यूज हो रहे हैं, तो Combinational Circuits कहाँ यूज होते हैं? Combinational Circuit यूजली जो हमारा इंस्टेंट आउटपुट निकालना हो ऐसी कोई सर्किट, जैसे मैं कहूँ कि हमें कोई डेटा ट्रांसफर करना है, तब अगर आपको एक ही चैनल पे बहुत सारा डेटा भेजना है तब वहां पे आप मल्टीप्लेक्सर यूज करते हैं। तो that is an example of use of combinational circuit. तो ये था basic definition and some of the important points related to combinational and sequential circuits. I hope आपको ये पॉइंट समझ आ गए होंगे अच्छे से।
So this was it for the lecture and मैंने इसमें डेफिनेशन एंड आपको कुछ बेसिक पॉइंट्स बताए हैं। अब नेक्स्ट वीडियो में हम इनका डायरेक्ट कंपैरिजन देखेंगे। अगर आपको ये मेरा वीडियो अच्छा लगा है तो नीचे एक लाइक का बटन होगा, प्लीज़ उसे क्लिक कर दीजिएगा and don't forget to subscribe our channel. तो आपको नए नए Digital electronics और, और भी कई इंजीनियरिंग सब्जेक्ट्स के वीडियो मिलते रहेंगे। इसी के साथ अगर आप बुक्स डाउनलोड करना चाहते हैं तो हमारे ब्लॉग पे आपको Free ebooks की लिंक्स मिल जाएगी, आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगी, तो आप वहां पे जाके ले सकते हैं books. Till then, bye bye, I will see you in the next video. Stay tuned to our channel.